दोस्तों, वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे टीटो जॉर्ज स्प्लैशर्स वर्सेस बराना ऑट वॉरियर्स के बीच, जो दोस्तों होने वाला है आज का दिन का दूसरा match nature ISL T ten का। वीडियो में इन डेप्थ दोनों ही टीम के बारे में करेंगे हम लोग एनालिसिस, ताकि दोस्तों आप small league plus grand league दोनों का बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन खुद अपने से क्रिएट कर पाओ। बट इसी के साथ दोस्तों, इसी वीडियो के साथ दोस्तों अगले मैचेस के कवरेज और अपडेट और इस मैच का भी फाइनल कवरेज के लिए आप जुड़ सकते हो टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में ऐड कर दूंगा। तो चलो एनालिसिस करते हैं इस मैच के बारे में। बारह बजे ये मैच इंडियन टाइम स्टार्ट होगा। विंसोर पार्क रोसेयू पे होगा ये मैच डोमिनिका में। सौ रन यहाँ पे ऑन एन एवरेज रन बन जाते हैं दोस्तों, सौ नब्बे से सौ एवरेज स्कोर है। रन थोड़े से कम ही बनते हैं, स्लो स्लगिश विकेट है, बट एक आधा प्लेयर जैसे कि अली कथाने जैसे प्लेयर अगर चल गया तो दोस्तों ठीक है, बहुत बड़ा रन बन जाते। अदरवाइज देखना आप दोस्तों रन थोड़े से कम ही बनेंगे, नब्बे से सौ के करीब। सीरीज में चौदह सोलह मैचेस डन, चार बार बैट फर्स्ट, बारह बार चेजिंग नहीं हुई इनका, अब तक बारह बार चेजिंग नहीं हुई इनका, ये बात याद रखना पड़ेगा। स्लाइटली चेजिंग के फेवर में हम लोग टीम बना सकते हैं। TGS से देखो, इनसे एक प्लेयर है जो चल गया तो बड़ा स्कोर बनेगा, वो है दोस्तों गिद्रन पोपे। बाकी कोई खास बैट प्लेयर्स नहीं है। कैसिमिर बेंजामिन लास्ट मैच में ओपन आया था दोस्तों, कुछ खास फॉर्म में नहीं जा रहे दोस्तों लास्ट दो ईयर से, तो फिलहाल मैं कैसिमिर बेंजामिन को नहीं रखूंगा। गिद्रन पोप यस इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगी दोस्तों, ये मस्ट पिक प्लेयर है आपके लिए गिद्रन पोप नंबर वन। कैसिमिर बेंजामिन उतना मुझे खास लग, लगते नहीं है दोस्तों, तो फिलहाल मैं इग्नोर करूंगा कैसिमिर को। जिलरानी रॉबिन्सन मुझे इंपॉर्टेंट प्लेयर ये है, बट ये ना ओपन आता तो और अच्छा करता है। ये वन डाउन टू डाउन जहाँ पे खेलेगा ना मुश्किल होगा इसको, इसको ओपन आना पड़ेगा अगर अच्छा स्कोर करना है। तो फिलहाल गिद्रन पोप सिर्फ एक लौता मस्ट पिक प्लेयर है। जूनियर हेनरी ने एक आधा नॉक अच्छा खेला, बट फिर से बात हो गया कि इनके पास जो जिलरानी रॉबिन्सन, जूनियर हेनरी, गिद्रन पोप सब ओपनर है। प्रॉब्लम वहीं पे है कि इनके पास सब ओपनर है, कोई मिडल ऑर्डर का हिटर है ही नहीं। जेड जोसेफ because ये बॉलिंग भी कर लेता है और बैटिंग से भी पॉइंट्स दे सकता है, तो फिलहाल मेरा टीम का must pick player number two player रहेगा जेड जोसेफ। बट कैप्टनसी में नहीं बनाऊंगा, टीम परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा है और ये भी कंसिस्टेंट नहीं है, बैटिंग नीचे करते हैं। एल्टन मार्क ने लास्ट मैच में बैट बॉल दोनों से पॉइंट दिया। If you want दोस्तों इसको अपनी टीम में रख सकते हो। Kyron Philip grand league choice small league में नहीं रहेगा। लेक्स मैगलोर इन्होंने कंसिस्टेंटली दो ओवर डाला, मतलब बॉल फर्स्ट हुआ तो जहर पीक है, बॉल सेकंड ठीक ठाक चॉइस है, बट बॉल फर्स्ट हुआ तो जहर पीक है नंबर तीन। नंबर चार ball first John Matthew try कर सकते हो दोस्तों, इसने भी ज़्यादातर मैच में दो दो ओवर कंसिस्टेंटली डाला, तो बॉल फर्स्ट लेना है दोस्तों, ठीक है। नंबर फोर्थ ऑप्शन रहेंगे बॉल फर्स्ट। बाकी जोएल डुरान, जेसेफ जिलानी जोसेफ, देखो कंसिस्टेंसी नहीं है। जिलानी ने अब तक पाँच मैच खेला, सिर्फ दो बार विकेट निकाला। जोएल डोरान ने पाँच मैच खेला, सिर्फ एक बार विकेट निकाला। तो इनको फिलहाल तो स्मॉल लीग में मैं रखूंगा ही नहीं, ग्रैंड लीग में रोटेट करके यूज़ करना है तो करो। टीम का बैटिंग ऑर्डर जैसा दिख रहा है दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग ये टीम विकेट लॉस करता है। इनके पास बॉलर्स रन कंसीड करता है और ज़्यादातर टाइम देखो इनके पास लेक्स मैगलो और जॉन मैथ्यू छोड़ के ज़्यादातर बॉलर्स भी आपको दिखेगा एक एक ओवर डालते हैं, मतलब कंसिस्टेंसी नहीं है टीम के पास। Opening bowling J Matthew, Lex Magloire, J Duran. Death में जी जी पोपे, जे डुरान, एल्टन मार्क करते हुए दिखेंगे। ये सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड है दोस्तों, रिव्यू कर सकते हो आपके अकॉर्डिंग। कुछ भी प्लेयर ऐड होता है तो यहाँ पे रिकॉर्ड्स रिव्यू कर लेना दोस्तों, कुछ भी न्यू प्लेयर्स ऐड होते हैं तो ठीक है। अब आते हैं हम लोग बराना ऑटो वॉरियर्स। देखो कितना स्ट्रॉन्ग टीम है अपना, सब पाँच का पाँच मैच विन किया तो डेफिनेटली हम लोग इनको अपनी टीम में बैक करने वाले हैं। स्टीफन नेत्रम इस टीम से इंपॉर्टेंट चॉइस लगा है मुझे, जिसको आप कैप भी चाहो तो बना सकते हो। हर मैच में स्टार्ट निकालता है, चालीस चालीस अठारह पच्चीस इक्कीस हर मैच में स्टार्ट है। जे जियन बेंजामिन दोस्तों, इन्होंने भी बीस छब्बीस ट्वेंटी नाइन तीन नॉक अच्छा डिसेंट खेला है, बाकी दो नॉक में फ्लॉप जीरो और दस। जोनेल यूजन बैट फर्स्ट सही है, बैट सेकंड उतना सही नहीं है। देखो बॉलिंग हर मैच में करता नहीं है और बॉलिंग से अब तक इन्होंने पॉइंट नहीं दिया, तो इनके मुकाबले Jervin Jean Benjamin slightly more important option मुझे दिख रहे हैं दोस्तों। बट जोनेल यूजन अच्छा अटैकिंग क्रिएटर है, जब चल जाएंगे ना बड़ा स्कोर, ये बहुत बड़ा नहीं बनाएगा बट ये ना बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है। शार्लन जॉर्ज नहीं लूँगा, मर्विन मैथ्यू सेफ साफ ठीक ठाक चॉइस है, एक आधा ओवर तो हर मैच में डाल देता है। और ओपोनेंट का बैटिंग यूनिट देख के हम लोग को क्या लगा दोस्तों कि ओपोनेंट का बैटिंग यूनिट जो है वो कुछ खास चल नहीं रहा है दोस्तों, विकेट थ्रो करके आते हैं। तो दोस्तों मर्विन मैथ्यू ठीक ठाक चॉइस रहेंगे आपके लिए, कोई अच्छा चॉइस ना मिले तो ले लेना। गिलोन टाइसन इंपॉर्टेंट चॉइस रहेंगे, मस्ट पिक है। जेमी जेम्स दो दो ओवर डाल रहा है और कभी कभार बॉलिंग ही नहीं डाल रहे, ऑफ स्पिन बॉलर है। और अगर देखोगे इस टीम के पास जो सबसे अच्छा बैटर है वो है लेफ्ट हैंडेड बैटर गिद्रन पोके पोप, बाकी सब राइट ही है। फिर मिडल ऑर्डर में एल्टन मार्क जिसका प्रमोशन हो सकता है इस मैच में, लेफ्ट हैंडेड है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं मानता हूँ कि not a bad choice Jamie James, risk ले सकते हो इनके साथ। जब जब बॉलिंग किया इसने हर बार अच्छा बॉलिंग किया और विकेट भी निकाला है। फैबियन बेंजामिन डिफेंशियल लेना है तो ले सकते हो। खैमर हैमिल्टन लेना जरूरी है, सेफ साफ चॉइस रहेंगे। डायलन जोसेफ बहुत पिटाई हो गया था लास्ट मैच में, चाहो तो ग्रैंड लीग में यूज़ करना। Opening bowling Marvin Matthew, D Joseph, G Tyson. Death में जी टाइसन, डी जोसेफ, के हैमिल्टन। दोस्तों मेरा जो प्रेफरेंस रहेगा ना इस मैच में वो रहेगा आप ग्रैंड लीग पे खेलो, स्मॉल लीग लेस इन्वेस्ट करो और डेफिनेटली ये दोस्तों कुबेरा का डो मोड में ये मैचेस आप ट्राई कर सकते हो। कुबेरा का डो मोड का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिलेंगे या फिर आप इजीली कुबेरा सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो। बट रेफर कोड में मेरा रिक्वेस्ट रहेगा मित्रा एफ डी एफ जरूर जरूर लगा लेना। अब चलते हैं हम लोग दोस्तों फटाफट से ड्रीम इलेवन टीम में।
दोस्तों यहाँ पे जो मैंने आपके साथ टीम शेयर कर रहा हूँ ना, इसमें से एक भी प्लेयर ऐसा नहीं है जो आपके लिए मस्ट पिक है। ग्रैंड लीग में 11 का 11 प्लेयर के साथ रोटेट कर सकते हो दोस्तों। कंसिस्टेंसी का ये लोग जो दब जो लाइन है ना कंसिस्टेंसी का, उसका आसपास से भी ये नहीं गया है। एक भी प्लेयर कंसिस्टेंट नहीं है। इवन ये जो प्लेयर है इस सीरीज़ में बहुत अच्छा खेला है, बट ये भी बहुत बढ़िया कंसिस्टेंट नहीं है। बट चलो मान लेता हूँ कि ये कंसिस्टेंट है, ये दूसरा कंसिस्टेंट प्लेयर है। पोपे और नाइत्राम दोनों अटैकिंग क्रिकेटर है, कभी भी फ्लॉप हो सकते हैं। बाकी दोस्तों सबके साथ बिंदास अपने हिसाब से रोटेट करना। ग्रैंड लीग के रिस्पेक्ट में मैच बढ़िया हो सकता है, स्मॉल लीग के रिस्पेक्ट में रिस्की भी है दोस्तों और वर्दी भी है। मतलब रिस्क फैक्टर प्ले में आता है, अगर खेल रहे हो थ्री फोर मेंबर्स खेलो सही है, हेड टू हेड खेलोगे तो रिस्क बन सकता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे ना एक भी प्लेयर कंसिस्टेंस आपको कंसिस्टेंट नहीं दिखेगा। नाइत्रम कैप्टन बेंजामिन है हमारे पास, गिद्रन पोप को वीसी बना रहा हूँ, कैप्टन नाइत्रम, ये कॉम्बिनेशन के साथ बहुत कम बंदा जाएगा। लेक्स मैगलोर है, मार्विन मैथ्यू है हमारे पास, यंज बेंजामिन है, गिलोन टाइसन, जे यूजन, जिलानी जोसेफ, जे मैथ्यू, के हैमिल्टन एंड दोस्तों है जेमी जेम्स। फिलहाल ये रहेगा मेरा कवरेज इस मैच के रिलेटेड। कुछ भी और अपडेट हुआ, सवाल जवाब हुआ, आप पूछ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में लिंक भी मिलेगा टेलीग्राम का, जरूर जुड़ जाना for final update, for future update. Thank you दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.